Hi everyone, आज हम फनु के नाम संस्कृत में सीखेंगे तो चलिए, शुरू करते हैं यह मौसमी, मौसमी को संस्कृत में मतुलूंगम कहा जाता है इसे कहते हैं मतुलूंगम और ओरेंज याने संत्रा इसको कहते हैं नारंगम नारंगी रंग का होता है न, तो उसी से यह वर्ड निकला है नारंगम और माल्टा माल्टे को संस्कृत में कहते हैं लिम्पकम लिम्पकम और नाशपाती उसको कहते हैं आम्रित फलम नाशपाती को कहते हैं आम्रित फलम अब यह देखे, कस्टरड अपल कस्टर डापल शरीफा जिसे हिंदी में कहते हैं उसको हम संस्कित में कहेंगे सीता फलम शरीफा इसे कहते हैं सीता फलम और कोकनट यानि नारियल नारियल को संस्कित में कहेंगे नारि केलम और पाइनापल अननास इसे संस्कित में कहते हैं अना नासम अना नासं और grapes अंगूर यानिकी इसे संस्कित में कहते हैं द्राक्षा फ़लम इसे कहते हैं द्राक्षा फ़लम और अब यह देखे आम जो बैंगो होता है फलों का राजा इसे संस्कित में आमरं या रसालम इट इस आम्रम या रसालम भी कह सकते हैं सेब को कहते हैं सेवम केला इसको संस्कृत में कहा जाता है कदली फलम केले को कहते हैं कदली फलम और पोमिग्रेवेट यानि कि अनार अनार को संस्कृत में कहते हैं दाडिमम अन्नार को कहेंगे दाड़ी मम